Salman Khan की चहेती यूलिया वंतूर का बॉलीवुड डेब्यू क्या kabhi eid kabhi diwali फिल्म से होगा? सलमान खान से शादी पर यूलिया वंतूर ने क्या कहा? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गरिमा तोमर, आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल BOLLYGRAD Studioz की एक और नई वीडियो में। सलमान खान के साथ रिलेशनशिप के रूमर्स में चर्चा में रहने वाली रोमानिया की यूलिया वंतूर इन दिनों बॉलीवुड में अपनी एंट्री को लेकर सुर्खियों में है। फिल्मी गलियारों में इस बात की काफी चर्चा हुई कि यूलिया वंतूर को उनकी पहली बॉलीवुड फिल्म मिल गई है। कुछ रिपोर्ट्स में तो यहाँ तक दावा किया गया कि यूलिया को बॉलीवुड की पहली फिल्म में खुद सलमान खान लॉन्च कर सकते हैं। वेल, हो भी सकता है और डेफिनेटली भी हो सकता है, क्योंकि सलमान खान ने आज तक बहुत सारे लोगों को लॉन्च किया है और वो इन चीज़ों में हमेशा आगे भी रहते हैं। तो यहाँ हम आपको सलमान खान और यूलिया के अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में बताएंगे। वहीं सलमान खान की बात करें तो उनकी आखिरी फिल्म दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में दबंग थ्री आई थी। इस फिल्म में सलमान के साथ सोनाक्षी सिन्हा और साउथ के स्टार किच्चा सुदीप नजर आए थे। सलमान के अपकमिंग प्रोजेक्ट्स की बात करें तो इनमें राधे और किक टू जैसे धमाकेदार फिल्म शामिल है। राधे ईद पर रिलीज होनी थी, लेकिन कोरोना संकट के बीच इसकी रिलीज डेट टल गई। बॉलीवुड में यूलिया की एंट्री को लेकर जो खबरें सामने आई उनमें भी हिंदी फिल्मों की तरह ही सस्पेंस और ड्रामा है, क्योंकि कभी कहा जाता है कि यूलिया की पहली बॉलीवुड फिल्म प्रेम सोनी के निर्देशन में बनने वाली एज गुड एज डेड हो सकती है, तो कुछ लोगों का कहना है कि इस साल के अंत तक जब चीज़ें कुछ ठीक हो जाएंगी तो यूलिया को लेकर सलमान खान खुद एक अनाउंसमेंट कर सकते हैं। इसीलिए सलमान की अपकमिंग फिल्म kabhi eid kabhi diwali में यूलिया दिखाई दे सकती हैं, इस बात के भी चर्चाएं हो रही हैं। अक्टूबर दो हज़ार अठारह में यूलिया वंतूर को बॉलीवुड में लॉन्च करने का भी ऐलान हुआ था। इस फिल्म का नाम राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला था और इस फिल्म में जिमी शेरगिल को यूलिया के ऑपोजिट कास्ट किया गया था। फिल्म की प्रोड्यूसर प्रेरणा अरोड़ा एक धोखाधड़ी के केस में गिरफ्तार के चलते ये फिल्म अटक गई। यूलिया वंतूर से सलमान खान संग शादी के प्लान को लेकर जब सवाल किए गए, इस पर यूलिया ने कहा कि उनके मम्मी पापा ने भी ये सवाल पूछा था कि क्या उनका शादी को लेकर प्लान है। लगातार ये सवाल उनसे पूछा जा रहा है, तो वो ये बताना चाहती हैं कि हम एक दूसरे के बारे में क्या सोचते हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी है। आपको बता दें कि यूलिया वंतूर को कथित तौर पर सलमान खान की गर्लफ्रेंड भी कहा जाता है। हालांकि कभी भाईजान ने इन अफवाहों पर हामी नहीं भरी। यूलिया वंतूर ने इस सवाल पर बड़ी चालाकी से जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मेरे मम्मी पापा ने भी मुझसे ये सवाल पूछा था, मैंने उनसे कहा कि आप मेरी शादी देखना चाहते हो या मुझे खुश। वेल, इन सब बातों में हम क्या ही कह सकते हैं, ये तो उन लोगों की अपनी पर्सनल चॉइस है, वो क्या करना चाहते हैं और क्या नहीं। हमें तो सिर्फ फिल्मों से मतलब है जो हमें एंटरटेन करती हैं। तो आप कितना एक्साइटेड है सलमान खान की फिल्म राधे को लेकर, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ये वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और देखते रहिए हमारा चैनल BOLLYGRAD Studioz.